Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। आप सब कैसे हैं? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे New vlog में। तो आज सुबह सुबह होने लगी हैं तैयारियां। तो इधर बुआ साफ कर रही हैं गेहूं, तो थोड़े से गेहूं पंखे से सहला लिए थे और ये बाकी रह गए हैं, तो वही बुआ साफ करने में लगी हुई हैं। और सुबह के अभी हमारे काम कुछ भी काम नहीं हुए हैं, तो बुआ सुबह सुबह ही गेहूं साफ़ करने में लग गई थी, क्योंकि सुबह सुबह ये काम हो जाए वही अच्छा रहेगा। और उसके बाद में बहुत सारे काम करने हैं आज, क्योंकि आज हमारे यहाँ है छठी, तो वही सारे काम करने हैं। तो यहाँ पर जो दाई हैं हमारे गांव की, वो भी आ चुकी हैं, क्योंकि छठी वाले दिन बहुत सारे काम हो जाते हैं। यहाँ की साफ़ सफाई भी करनी होती है। तो जो भी यहाँ पर खटिया पड़ी थी वो निकाल कर बाहर खड़ी कर दी है। और यहाँ की जो ये दाई हैं हमारे यहाँ की, वो करेंगे यहाँ पर की साफ़ सफाई, यहाँ पर पुताई उताई करेंगे मिट्टी से और झाड़ू वाड़ू लगाएंगे। तो वैसे तो एक जो है ना कि एक बाहर जो हमारे यहाँ बोला जाता है, दो तीन बाहर निकाले जाते हैं, तो एक हो चुका है और ये है दूसरा वाला जो कि छठी वाले दिन रखा गया था, तो वही बाहर भी निकाला गया है और छठी भी है, तो दोनों काम आज ही हैं। तो यहाँ पर थोड़ी सी ये साफ़ सफाई कर देंगे, क्योंकि अपने आप नहीं की जाती है तो इन्हीं से करवाई जाती है, तो वही ये साफ़ करने में लगी हुई हैं। तो ये हमारे रिश्ते में लगती हैं चाची, तो वही चाची एक लगी हुई हैं साफ़ सफाई करने में। और इधर आरोही भी खेल में लगी हैं और जो हमारी देवरानी जी हैं वो बैठी हुई हैं इधर साइड में, किनारे साइड में। तो खटिया तो आज बाहर निकाल दी गई है और जो भी इनके पास बिस्तर थे, कपड़े थे, वो सारे धुलेंगे आज, बुआ इनको धुलेंगी और साथ में है ना कि हेल्प हम लोग भी करा देंगे। तो बहुत सारे कपड़े भी हो गए थे, तो आज अच्छे से साफ़ सफाई की जाएगी। और यहाँ पर इनको जो भी दान दक्षिणा देना है वो बुआ दे रही हैं, तो गेहूं भी देने हैं और पैसे भी ये मांग रही थी बुआ से, और साड़ी भी मांग रही हैं, तो साड़ी भी दी जाएगी और पैसे भी दिए जाएंगे। तो पैसे तो आज ही बुआ ने दे दिए थे इनको, जितने भी देने थे, तो इन्होंने पाँच सौ रुपये मांगे थे तो पाँच सौ दे दिए हैं और गेहूं दिए हैं। और एक दिन और भी काम था तब भी इन्होंने गेहूं ही मांगे थे, तो गेहूं इनको दिए गए थे, क्योंकि जब भी कोई भी काम हो तो गेहूं तो ज़रूर ही दिए जाते हैं और साथ में थोड़ी सी दक्षिणा भी दी जाती है। लेकिन आज इन्होंने पाँच सौ रुपये लिए थे और साड़ी भी लेंगी तो वो लेंगी जिस दिन नामकरण नामकरण होगा उस दिन, जिस जिसको हमारे यहाँ डट्ठौन बोला जाता है, तो उस दिन और इनको साड़ी दी जाएगी। और इधर ये गेहूँ रख रही हैं चाची जी और यहाँ पर ये बुआ दे रही हैं पैसे, तो बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी पैसे लेकर, क्योंकि भाई इन लोगों का एक काम ही होता है, जब भी हमारे यहाँ कोई खुशी का मौका होता है तो यही एक मौका होता है लड़ने और झगड़ने का। तो ये तो बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी। और जिस दिन डिलीवरी हुई थी उस दिन भी जितने लोग वहाँ पर थे अस्पताल में, जो भी लोग होते हैं उनको भी सबको दान दक्षिणा दी गई थी। और इधर उसके बाद में हम लग गए हैं साफ़ सफाई करने में। तो थोड़ी सी आज हम लोगों ने कहा कि ये भी साफ़ सफाई कर लेते हैं, जो भी रसोई की साफ़ सफाई करनी है, तो उसी काम में हम सभी लोग लगे हैं, हमारे ननद जी और हम दोनों लोग लग गए हैं और बुआ लगी हैं जो हमारे बाहर के काम हैं और थोड़े बहुत जो भी कपड़े वपड़े धुलने को थे वो काम करने में। तो सभी लोग लगे हुए हैं काम में। जैसे कि आप सभी को बताया था कि इन दिनों में हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा काम हो जाते हैं, पूरा दिन काम में ही सभी लोग लगे रहते हैं, तो वही लग गए हैं। तो यहाँ पर आज पूरी रसोई की साफ़ सफाई फिर से करेंगे तो ये काम भी हमारा हो जाएगा। अब दोबारा से इतनी जल्दी से साफ़ सफाई नहीं करनी होगी, लेकिन है ना कि जब भी हमारे यहाँ कोई काम होता है उसके पहले भी साफ़ सफाई करनी होती है और बहुत सारी तैयारियाँ भी करनी होती हैं। और जब काम निपट जाता है, मतलब जो काम होता है हमारा, जैसे नामकरण हो जाएगा उसके बाद में फिर भी बहुत सारे काम हो जाएंगे, फिर साफ़ सफाई दोबारा से फिर से करनी पड़ेगी। तो यही सारे काम लगे रहते हैं। तो अब अभी वाली जो साफ़ सफाई है वो थोड़ी सी ज़्यादा हो जाएगी और जो बाद वाली है वो तो कम ही रहेगी क्योंकि वो जल्दी से साफ़ सफाई हो जाएगी। तो अभी वाली ये कर देते हैं और उसके बाद में फिर और भी बहुत सारे काम करने हैं। तो यहाँ पर जो भी रसोई में हमारे डिब्बे रखे थे, हल्दी मिर्च जो भी चीज़ें रखी हैं, मसाले रखे हैं, तो वो सारे डिब्बे उठा कर ले आए हैं। तो पहले इनको साफ़ कर लेते हैं, उसके बाद में ही पटिया साफ़ करेंगे। तो वैसे तो इतनी जल्दी से पटिया नहीं साफ़ करनी करने वाली थी क्योंकि अभी ही हम लोगों ने साफ़ सफाई की थी। और है ना कि इन दिनों में जब बारिश होती है तब बहुत सारे कीड़े आ जाते हैं, तो वही कीड़े भी आ गए थे। तो फिर मैंने हम लोगों ने कहा चलो थोड़ी सी रसोई की भी साफ़ सफाई कर देते हैं। तो यहाँ पर जो डिब्बे हैं पहले धुल कर रख देते हैं। और तेल वाला डिब्बा जो है ना हमारा, उसमें तेल भी भरा है, बहुत सारा तेल भरा है, लेकिन और कोई डिब्बे नहीं थे। तो मैंने कहा चलो इसको ऐसे ही हल्के हल्के धुल देते हैं और रख देते हैं साइड में, जिससे है ना कि इसके अंदर पानी ना जाए। और इधर और जो बाकी वाले डिब्बे हैं इनको भी धुल लेते हैं। और जो आटा निकालने वाला जो हमारे यहाँ भगोना हम लोग रखते हैं उसको भी धुल लिया है और चलनी को भी धुल लिया है और गैस चूल्हे को भी अच्छे से धुल लेते हैं। आज थोड़ी सी गैस भी हमारी इन दिनों में ख़राब चल रही है, जो हम ये रेगुलेटर लगा होता है वहाँ से गैस थोड़ी सी लीक कर रही, मतलब निकल रही है गैस। तो वही हम लोगों ने कहा चलो इसको निकाल कर देख भी लेंगे और इसको चूल्हे को भी अच्छे से साफ़ कर लेंगे। वैसे तो वहीं पर रख रख कर ही साफ़ कर लेते हैं या नीचे रख लेते हैं या फिर ऊपर ही रखे रखे साफ़ कर लेते हैं, लेकिन आज इसको बाहर निकाल कर लाए थे तो मैंने कहा चलो अच्छे से धुल लेते हैं और दोबारा से अच्छे से इसको लगा भी देंगे। और उधर गैस चूल्हा भी धुल कर मैंने रख दिया है और और जो भी ये बर्तन हैं और बाकी के उनको भी जल्दी से धुल कर रख देते हैं। और अभी आज नहाया नहीं है क्योंकि नहाएंगे बाद में, पहले सारे काम करेंगे। बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है, फिर बहुत ज़्यादा पसीना निकलता है तो महक आने लगती है। तो मैंने कहा चलो पहले सारे काम कर लेंगे, उसके बाद में ही नहाएंगे। तो खाना तो बहुत जल्दी से ही बना लिया था क्योंकि गैस पर ही खाना बनाया था तो जल्दी से ही खाना बन गया था। और वैसे चूल्हे पर बनाओ तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है, गैस पर जल्दी से ही बन जाता है। तो गैस पर जल्दी जल्दी खाना बना लिया था, उसके बाद में हम लोग लग गए थे काम पर।
और एक दो दिन का और काम है ज़्यादा, उसके बाद में इतने ज़्यादा काम नहीं होंगे। तो यहाँ पर जो चलनी अलनी है उसको अच्छे से धुल कर रख देते हैं। और यहाँ की अभी जो चौकी है हमारी उसकी भी साफ़ सफाई करनी है, थोड़ी सी हम पुताई भी करेंगे तो वो करेंगे बाद में। पहले जो ये काम है पहले ये वाले ख़त्म कर लेते हैं, उसके बाद में ही पुताई उताई करेंगे। तो नीचे नीचे साइड की बाथरूम की हम पुताई कर देंगे और ऊपर साइड में नहीं करेंगे क्योंकि अब इतना ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, काम में ही पूरा दिन निकल जाता है। तो थोड़ी सी ही पुताई करेंगे, जो नीचे साइड में ज़्यादा गंदी गंदी दीवारें लग रही हैं उसी में पुताई करेंगे और बाकी की ऐसे ही हम छोड़ देंगे। तो यहाँ पर जो भी बर्तन थे वो सारे धुलकर मैंने रख दिए हैं, डिब्बे भी धुलकर रख दिए हैं। तो अब यहाँ पर पोंछा लगा देते हैं। और आरोही इधर से उधर घूम रही हैं क्योंकि आरोही भी साथ में लगी हुई हैं। और जो भी इनके बर्थडे में मैंने गुब्बारे उब्बारे लगाए थे वो सारे गुब्बारे उब्बारे निकालने में लगी हुई हैं आरोही। आज पूरा का पूरा सब इन्होंने निकाल डाले थे, जो भी गुब्बारे लगे थे, झालर लगी थी, जो भी चीज़ें लगी थी वो सारी चीज़ें निकाल निकाल कर इन्होंने फेंक दी थी। और इधर अच्छे से यहाँ पर पोंछा लगा देते हैं, उसके बाद में और बाकी के काम करेंगे। तो आज हमारे यहाँ दावत भी है क्योंकि छठी वाले दिन हमारे यहाँ दावत होती है, तो शाम की दावत है सबकी। तो कढ़ी चावल बनेंगे, रोटियाँ सेकेंगे और गुलगुले भी साथ में बनाएंगे। तो पहले ये सारे काम मैंने कहा चलो कर लेते हैं, उसके बाद में ही बनाएंगे। और यहाँ पर अब जो दूसरी वाली ये दीदी हैं ये आई हैं हमारे यहाँ, तो इनका जो काम है ये करेंगी। तो यहाँ पर जो लल्ला है उसको नहला दिया है और जो हमारी देवरानी जी हैं वो भी नहाएंगी आज। तो आज पहली बार ही इसको लल्ला को नहलाया है, तो इसको नहला देंगे, नहला दिया है और साबुन से नहलाया है, साबुन भी लगाया था आज। और इधर बड़ी अम्मा ले रही हैं सूप में, क्योंकि सूप में ही लिया जाता है, जब नहलाने के बाद में सूप में ही बच्चे को लिया जाता है, तो वही कर रही हैं। और इनको भी जो भी दान दक्षिणा दी जाएगी तो इनको भी याद दी जाएगी। और इधर आरोही अपने गुब्बारे खेलने में लगी हुई हैं। तो यही सारे काम आज चलते रहे, काफ़ी टाइम लग गया था इन सभी कामों में। और उबटन भी लगाया जाता है, उबटन भी लगाया था, लल्ला के भी लगाया था और जो हमारी देवरानी जी के हैं उनके भी लगाया था, क्योंकि यही सारे काम जिन लोगों के यहाँ ये सारे काम होते हैं उन लोगों को पता है कैसे क्या होता है। पूरा मैंने रिकॉर्ड नहीं किया था, थोड़ा बहुत ही क्लिप लिया था, क्योंकि हम भी काम में ही लगे थे। तो जब ज़्यादा काम होते हैं तो ज़्यादा हम ब्लॉग नहीं शूट कर पाते हैं, थोड़ा बहुत ही दिखा पाते हैं। तो उसके बाद में फिर नहा लिए थे, बुआ पहले नहा ली थी, तो बुआ पहले लग गई थी ये गुलगुला बनाने में। बुआ ने आटा मार कर रख दिया था, अच्छे से फेंट कर रख दिया था। तो जो गुलगुला वाला आटा है पहले से ही फेंट कर रख दो तो बहुत ही अच्छे से फूल जाता है। तो बुआ ने फेंट कर रख दिया था। और इधर फिर हम बाद में आ पाए थे बनवाने के लिए, तो यहाँ पर हम भी आ गए हैं। तो बुआ यहाँ पर बना रही हैं गुलगुला, चुआ रही हैं और हम निकाल रहे हैं। तो मैंने कहा चलो जल्दी हो जाएगा थोड़ा सा। और वैसे तो उस दिन आप सभी को गुलगुला की रेसिपी दिखाई थी, तो सेम वैसे ही गुलगुला बनाए हैं। थोड़ा सा सोडा डाल लिया था, और ना सोडा डालो फिर भी अच्छे से गुलगुले बन जाते हैं। थोड़ी देर पहले से ही आटा फेंट कर रख दो तो बहुत ही अच्छे से गुलगुले हमारे बनते हैं। और इधर हमारे गुलगुले बन गए हैं और अब कर लेते हैं कढ़ी की जो भी तैयारियां करनी है, कढ़ी की भी साथ में ही कर लेते हैं, क्योंकि दावत है थोड़े बहुत लोगों की तो फिर देरी हो जाएगी, तो जल्दी से ही खाना भी बना लेंगे। और आप सभी दोस्तों को तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट करते हो, हमें बहुत ही अच्छा लगता है। और जो दोस्त हमारे कमेंट नहीं कर पाते हैं, हमारे ब्लॉग पर आते हैं, हमारे ब्लॉग को पसंद करते हैं, उनको भी तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। और जो भी हमारे भैया दीदी हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। और इधर हम और बुआ बनाने लगे हैं सेव, तो यहाँ पर बुआ चुआ रही हैं सेव और हथे से चुआ रही हैं। तो ये सेव चुआने वाला ही हथा होता है, इससे नमकीन भी बन जाती है और सेव भी बन जाते हैं। तो यहाँ पर बुआ चुआ रही हैं और हम निकाल रहे हैं। तो आज तो इतने ज़्यादा काम थे कि आज मैंने बाल भी नहीं सुखा पाए हैं और बाल बांध भी नहीं पाए हैं और बुआ ने भी नहीं बांध पाए हैं। तो हम लोग ऐसे ही काम में लग गए थे, तो पूरा दिन ऐसे ही निकल गया था, पूरा दिन काम ही काम थे। नहाने के बाद तुरंत से ही हम लोग लग गए थे गुलगुला बनाने में और तुरंत से ही अब लग गए हैं खाना बनाने में। तो बुआ ने कहा चलो जल्दी से खाना भी बन जाए तो है ना कि चिंता ख़त्म हो जाए, और वैसे अगर खाना नहीं बन पाएगा फिर अंधेरा भी हो जाएगा और पूरा खाना हम लोगों को यहीं चूल्हे पर ही बनाना है, तो इसी वजह से जल्दी से ही लग गए थे। तो इधर हमारे गुलगुला तो बन चुके हैं, अब सेव बना लें, उसके बाद में हम कढ़ी छौंकेंगे। और अभी हल्दी भी पीसनी है क्योंकि हल्दी पी पीस कर ही डालेंगे सिलबट्टे पर ही। तो इधर पहले सेव बना लेते हैं, उसके बाद में ही हल्दी पीसेंगे। और मट्ठा अट्ठा तैयार करके रख लिया है और थोड़ा सा मट्ठा कम था तो दही भी मंगवाई है मार्केट से, तो दही भी डालेंगे क्योंकि मट्ठा नहीं बन पाया था इतना ज़्यादा और कढ़ी ज़्यादा बनवानी थी। तो दो कढ़ाई कढ़ी बनी थी और चावल बने थे, एक पतीली में बना लिए थे और भगोने में भी बनाए थे चावल, तो दो जगह चावल भी बना लिए थे और थोड़ी सी रोटियां भी सेकी थी। तो यहाँ पर जो सेव हैं वो बन चुके हैं, तो अब कढ़ी छौंक देते हैं। तो एक कढ़ाई मैंने यहीं पर छौंकी थी, लेकिन अंदर बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी, फिर भी मैं बुआ ने कहा कि चलो यहीं पर छौंक दो क्योंकि बादल भी छाए थे। तो बुआ ने कहा कि कहीं बारिश ना होने लगे, और इन दिनों में बारिश की वजह से ही काम थोड़े से लेट भी हो जाते हैं और हो नहीं पाते हैं जल्दी से, और बारिश कहीं होने लगती है, बहुत जल्दी से ही बारिश होने लगती है। और जो दूसरी वाली कढ़ाई थी वो मैंने बाहर छौंकी थी, तो एक कढ़ाई यहीं पर कढ़ी बना लेते हैं। और हल्दी पीस कर रख ली थी, हल्दी ही सिर्फ डालेंगे, मिर्च नहीं डालेंगे और नमक डालेंगे। और उधर बुआ ने जो बेसन का घोल तैयार किया जाता है वो भी तैयार करके रख लिया है। और छौंके में मैंने थोड़ा सा जीरा लगाया है, तो जीरा से ही छौंकी है और हल्दी डाल दी है।
और हल्दी जो है ना कि थोड़ी सी पतली करके डाली जाती है, जिससे है ना कि कढ़ी में फुटके ना बने, हल्दी ना बने। और जल्दी से ही भून लेते हैं और उसके बाद में बस जो घोल तैयार किया है वो डाल देते हैं। और कढ़ी की तो रेसिपी हर किसी को आती है, क्योंकि कढ़ी बहुत ही आसानी से बन जाती है। बस इतनी ही, इतनी बात का ध्यान रखना होता है कि जो हम कढ़ी बना रहे हैं उसको बराबर से चलाते रहना है जब तक हमारी कढ़ी में फदक ना लग जाए, अच्छे से फदक ना लग जाए तब तक हमको बराबर से ही चलानी है। तो इधर बुआ ने जो दही रखी थी वो डाल दी है, पहले जो थोड़ी सी दही मंगवाई है वो डाल दी है और अब डालेंगे मट्ठा, तो मट्ठा भी डाल देते हैं और उसके बाद में बराबर से हम चलाते जाएंगे। और आज बर्तन भी कम पड़ गए थे, क्योंकि इतने सारे बर्तन हैं, फिर भी हमारे सारे बर्तन कुछ ना कुछ रखा ही था। तो यहाँ पर उसी पानी वाले पेम्पर में ही मैंने पानी भर लिया है और इधर पीछे वाले घर में ही लेकर आ गए थे। और उधर मैंने कढ़ी छौंक दी है, तो कढ़ी में उबाल भी अच्छे से आ गया था। और ढककर हम आए हैं वहाँ पर, तब तक एक लोगों को हम बैठा कर आए थे कि देखते रहना। और इधर हमारी जो ननद जी हैं उन्होंने ये बनाया है, क्योंकि आज है छठी, तो यहाँ पर ये बनाया जाता है, मतलब लड़का हो या लड़की हो कुछ भी हो बनाया ज़रूर ही जाता है। तो आरोही के टाइम में इन्होंने बनाया था, उसी जगह पर इस बार भी बनाया है कि वो वाला जो पहले बनाया था वो मिटर गया था थोड़ा सा, जो गोबर से ये बनाया जाता है तो गोबर बहुत जल्दी से ही छूट जाता है, तो छूट गया था पूरी तरह से। तो उसी जगह पर ये दूसरा वाला बना दिया है। तो इस ये वाला लड़का बनाया है और आरोही के टाइम में लड़की बनाई थी, <laughs> तो वही हमारी ननद जी ने बना दिया है। लेकिन बहुत ही अच्छे से बन गया है। ये गोबर से बनाया जाता है और थोड़े बहुत इसमें गेहूं भी लगा दिए जाते हैं, तो थोड़ा सा दिखने में अच्छा लगता है। तो इधर ये बन गया है, ये छठी वाले दिन ही बनाया जाता है। तो जो भी हमारे यहाँ रस्में होती हैं, रीति रिवाज, उसी हिसाब से ये छठी की जाती है। और बहुत जगह ये भी मनाया जाता है कि छठी वाले दिन ही जो है ना कि बताया जाता है कि लड़का हुआ है या लड़की, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं है। और ना ही ये है कि चेहरा ना दिखाओ, चेहरा भी दिखा दिया जाता है। तो चेहरा भी आप सभी को दिखाया है और आज भी दिखाएंगे। तो हमारे यहाँ ये सभी चीज़ें नहीं मनाई जाती हैं और ना ही छिपाया जाता है कि क्या हुआ है क्या नहीं। और जो होता है छठी का, छठी मनाई जाती है बाहर, ये सब चीज़ें होती हैं। और इधर मैंने कढ़ी में सेव भी डाल दिए थे, तो कढ़ी हमारी बन गई थी एक कढ़ाई। अब दूसरी कढ़ाई में भी छौंक देते हैं। तो दूसरी कढ़ाई मैंने यहाँ पर बनाई थी क्योंकि अंदर बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी और बहुत ज़्यादा गर्मी से परेशान भी हो गए थे और बाल आल भी नहीं बांध पाए थे, तो और भी ज़्यादा गर्मी लग रही थी। और अच्छे से सूख जाते तो हम बांध भी लेते, लेकिन सूख भी नहीं पाए थे। और इधर मैंने छौंक दी है कढ़ी और इधर बुआ डाल रही है पानी। थोड़ा सा पानी कम लग रहा था तो बुआ ने और पानी डाल दिया है। तो जितना ज़रूरत है उतना पानी डाल लेते हैं एक ही साथ में।
और इसमें भी फदक लग जाए, कढ़ी हमारी बन जाए। और चावल रख दिए हैं अंदर बनने के लिए, एक पतीली में चावल रख दिए हैं और दूसरी तरफ आटा भी लगा लिया था, तो तुरंत से ही हम लोगों ने रोटियां भी सेंक ली हैं। और इधर कढ़ी चावल, रोटियां और गुलगुले सभी चीज़ें बनकर तैयार हो गई हैं। और इधर आ गई हैं बुआ पुजवाने के लिए, ये छठी पुजवाने के लिए। तो गुलगुला भी ले लिए हैं, कढ़ी चावल सभी चीज़ें ले ली हैं। तो अब इन पूजा करवा देती हैं, जो कि हमारी देवरानी जी पूजा करेंगी और लल्ला भी साथ में पूजा करेगा। और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो भी आप सभी को दिखाएंगे। और कलम, कापी, ये सारी चीज़ें भी पकड़ाई जाती हैं साथ में। और चांदी हो या कोई चीज़ सोने की हो, वो भी चीज़ हाथ पर रखवाई जाती है। बहुत सारी चीज़ें की जाती हैं, तो जो भी चीज़ें की जाएंगी वो यहाँ पूजा करवाएंगी। और यहाँ पर दो जगह पर पूजा होगी, तो वही हमारी देवरानी जी पूजा कर रही हैं। तो मैंने कहा चलो आप सभी को भी थोड़ा सा दिखा देते हैं कैसे क्या हमारे यहाँ होता है। तो वैसे तो हर जगह ऐसा ही होता है, लेकिन थोड़ा बहुत बदल जाता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के यहाँ कुछ अलग तरीके से पूजा वूजा होती है। तो हमारे यहाँ कुछ इस तरीके से पूजा होती है छठी की। और आज से है ना कि जो हमारी देवरानी जी हैं नहा ली हैं, तो बाल आल भी बांध लेंगे। और वैसे है ना कि वो जो मूल पड़ते हैं, तो ये वाली जो छठी अठी हो जाती है, उसके बाद में जैसे बाहर भी निकल सकती हैं, बैठ सकती हैं। तो इसी वजह से ये जो चीज़ें होती हैं। और यहाँ पर ये कापी पेन आ गया है लल्ला के लिए, तो उसको भी हाथ में पकड़ाया जाएगा और ये सोने की चीज़ भी रखी जाएगी। तो ये सभी चीज़ें की जाती हैं। तो जो भी जैसे होता है उसी तरीके से बुआ ने करवा दिया है, लेकिन हम, मैंने भी किया था ये सब आरोही के टाइम, लेकिन हमको ध्यान नहीं था। तो इस बार फिर से मैं जब ये सभी चीज़ें हुई तो ध्यान आ गया कि हाँ ये ये चीज़ें करवाई गई थी। और यहाँ पर आरोही भी लगी हुई है साथ में। तो यहाँ पर जो पैसे रखे गए हैं छठी में, तो वही आरोही ने उठा लिए हैं, तो वही दिखा रही हैं कि हम ले लें, तो बुआ ने कहा कि ले लो। और इधर जो लोग पझारू लोग थे, जैसे सुबह के टाइम आई थी ये लोग, जो भी काम था इनका वो करने के लिए आई थी, तो यहाँ पर इन लोगों को भी खाना दिया जाएगा। तो दोनों लोगों को खाना दे दिया गया है। और सारा खाना पीछे वाले घर से उठाकर यहाँ पर रसोई में रख लिया है। और इधर सभी बच्चों को भी बुला लिया है खाना खिलाने के लिए। तो पहले बच्चों को खाना खिला देते हैं, उसके बाद में ही हम लोग खाएंगे। और साथ में आरोही भी खाना खाने लगी हैं, क्योंकि आरोही को दाल चावल और कढ़ी चावल बहुत ज़्यादा पसंद है। तो पहले बच्चे खा लें खाना, उसके बाद में हम सभी लोग खाएंगे। तो एक साथ में ही सभी लोगों को बुला लेंगे। ज़्यादा बड़ी दावत नहीं की थी छठी वाले दिन, थोड़ी छोटी सी ही दावत की थी। और जो है ना कि नामकरण होगा जब बच्चे का, तब ज़्यादा बड़ी दावत होगी। तो ऐसे ही बस छोटी सी दावत की थी। तो सभी लोगों ने खाना आना खा लिया था। उसके बाद में हमारी ननद जी ने काजल भी लगाया था, क्योंकि काजल भी नहीं लगाया था। और छठी वाले दिन ही काजल हमारे यहाँ बच्चे के लगाया जाता है और नए कपड़े पहनाए जाते हैं। वैसे अब तक पुराने कपड़े ही पहन रहा था।
क्योंकि आरोही के जो कपड़े रखे थे वही वाले पहना दिए थे और नए कपड़े नहीं पहनाए जाते हैं हमारे यहाँ। छठी वाले दिन से फिर नए कपड़े पहनाए जाते हैं और वो भी बुआ लेती है, जो बच्चे की बुआ होती है वही नए कपड़े लेती है। तो यहाँ पर बुआ ही काजल लगाएंगे और बुआ ने ही कपड़े लिए हैं। तो ये हमारी ननद जी ने कपड़े लिए हैं, दो जोड़ी लिए हैं, क्योंकि कपड़े थे नहीं आरोही के, जो थे वो पुराने से लगते थे, तो इसी वजह से नए कपड़े ले लिए हैं दो जोड़ और अब नए कपड़े पहनाए जाएंगे। और आज का ब्लॉग दोस्तों बस यहीं तक। आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। कल फिर मिलेंगे एक New vlog के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते।